Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। फेसबुक के मार्क ज़करबर्ग ने एक बार फिर कपिल मिश्रा जी को फ्रंट लाइन पर खड़ा कर दिया है और इसके साथ साथ पाकिस्तान में अमेरिकन सेलिब्रिटी जो अब बन चुकी हैं, वो वैसे तो एक ब्लॉगर और व्लॉगर हैं मिस Cynthia Ritchie, वो अब पॉलिटिक्स में भी बहुत सरगर्म हैं और शायद बहुत सारी चीज़ों में सरगर्म हैं। उन्होंने एक बॉम्बशेल वीडियो अपने Twitter अकाउंट पर वायरल किया कि मुझे पाकिस्तान के सेनेटर जो इस वक्त हैं रहमान मलिक, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है और वो मुख्तलिफ़ हुकूमतों की तरफ से एक ज़माने में इंटीरियर मिनिस्टर भी रह चुके हैं। और Cynthia Ritchie ने ये कहा कि रहमान मलिक ने मुझे 2011 में रेप किया। और इसके साथ साथ बिला तकल्लुफ़ में हम बातचीत करेंगे ब्लैक लाइव्स मैटर के हवाले से भारत की सेलिब्रिटीज़ और कुछ पॉलिटिशियंस किस तरह इसको देखते हैं और कनाडा और अमेरिका में मुसलसल प्रोटेस्ट होते चले जाने के बाद अब सूरत हाल किस सिचुएशन पर, किस नहज पर पहुंची है, इस पर भी मैं थोड़ी सी बातचीत करूंगा। आइए सबसे पहले मैं बातचीत करता हूं कपिल मिश्रा के हवाले से। फेसबुक के फाउंडर और चीफ एग्जीक्यूटिव मार्क ज़ुकरबर्ग ने बगैर कपिल मिश्रा का नाम लिए मगर उनकी तरफ इशारा करते हुए बताया कि किस तरह फेसबुक ने उनकी ट्वीट को डाउन करने के हवाले से और फेसबुक पर जो भी उनकी पोस्टिंग थी उसके हवाले से कैसे एक्शन लिया और वो अपने नौजवानों को, अपनी टीम को इस बारे में इतला दे रहे थे। ये देखिए, मार्क ज़ुकरबर्ग कहते हैं कि उन्होंने अगरचे नाम नहीं लिया था बीजेपी के इस लीडर का, लेकिन उन्होंने कहा कि and these have been cases in India for example where someone said Quote, hey, if the police don't take care of this, our supporters will get in there and clear the streets. This is kind of encouraging supporters to go do that in a more direct way, and we took that down, so we have a precedent for that. अब ये सिचुएशन है कि फेसबुक किस तरह दुनिया के पॉलिटिशियंस को, दुनिया की पॉलिटिक्स को किस तरह वो डायरेक्ट करना चाहता है। ये मसला सिर्फ भारत की हद तक ही नहीं है, सदर ट्रंप भी बहुत इससे अपसेट रहते हैं। उन्होंने पिछले दिनों Twitter को धमकी भी दी कि मैं आपको रेगुलेट करने के लिए कानून साजी करूंगा, और ये मामला फेसबुक भी करता रहता है। और फेसबुक ने जिस तरह Kapil Mishra को एक बार फिर जैसे कोट अन कोट कटहरे में खड़ा किया है, और उसी हवाले से आ, मार्क ज़ुकरबर्ग अमेरिका में भी रेगुलेट करना चाहते हैं। अमेरिका में एक बड़ी बहस है इस वक्त, और ख़ास तौर पर जॉर्ज फ्लॉयड की हलाकत के बाद ये बहस ज़ोर पकड़ गई है कि सोशल मीडिया के ये जो जाइंट्स हैं ये दुनिया को किस तरह अपनी टोटलाइटेरियन रजीम्स में बदलना चाहते हैं और किस तरह फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में एक तरह से कंट्रोल करना चाहते हैं। दूसरी तरफ ये बहस है कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की आड़ में कहीं हेट क्राइम, कहीं पर इंस्टिगेशन की बातचीत तो नहीं हो रही। ये है इन बड़े बड़े मीडिया आउटलेट्स का पॉइंट ऑफ व्यू। ये कहते हैं कि किसी तरह से इंस्टिगेट ना हो क्राइम सोसाइटी में, लेकिन ये जो सारी सूरत हाल है ये बड़ी कॉम्प्लेक्स है। Kapil Mishra ने भी अपने Twitter अकाउंट पे बड़े वाज़ेह तरीके से ऊपर लिखा हुआ है कि पॉलिटिकल करेक्टनेस के ज़माने में आज की दुनिया में बात करना बहुत मुश्किल हो गया। सदर ट्रंप भी यही कहते हैं, बहुत सारे लोग ये कहते हैं। बहरहाल ये बहस कैसे आगे चलेगी ये तो अलग बात है। एक वीडियो क्लिप हम देखते हैं जो Kapil Mishra जी ने अपने Twitter अकाउंट पे शेयर किया। वो ये कहते हैं कि मेरे ऊपर जो एलिगेशन लगा रहे हैं, ख़ास तौर पर फेसबुक की इस, आ, एक तरह से आर्टिकल और पोस्टिंग आ जाने के बाद, वो ये कहते हैं कि जो ग्राउंड पे रहने वाले लोग हैं वो ये समझते हैं कि दिल्ली राइट्स के पीछे कोई और थे, मैं तो उनको बचाने के लिए था। अब जनता Kapil Mishra जी की बात के हवाले से क्या कहती है, देखिए और सुनिए ये एक मुख्तसर वीडियो क्लिप।
Kapil Mishra जी का क्या दोषी हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं दोषी वो। उस उन्होंने तो हमें बचाया है, उन्होंने तो हमें बचाया। अगर वे ना आते तो ये प्री प्लानिंग के साथ में हम सबको मार देते। हम, हमारा मौजपुर आधा मरा हुआ था आज यहाँ पे, हमारा मौजपुर आज यहाँ आधा मरा हुआ होता अगर Kapil Mishra यहाँ ना आते। ये तो प्री प्लानिंग के साथ में बैठे हुए थे।
ये तो हमें दोनों तरफ से घेर चुके थे, इधर जाफराबाद से, इधर कबीर नगर से, इधर जाफराबाद से, इधर कबीर नगर से हमें घेर चुके।
मार्क ज़करबर्ग की उस एक तरह से ब्रीफिंग के बाद और फिर जो आर्टिकल्स दुनिया भर में छपे और ऑफ कोर्स Kapil Mishra का नाम सामने आया, तो उसमें अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल कैसे पीछे रह सकती है। उन्होंने फौरी तौर पर एक ट्वीट दागा। अब देखते हैं वो अपनी ट्वीट में क्या कहते हैं। वो ये कहते हैं कि Mark Zuckerberg quoted BJP leader Kapil Mishra's threat to outline clear social media incitement. Mishra had threatened vigilante action against anti-CAA protesters before the Delhi program. ये है सूरत हाल कि अब इस सारे मामले में सभी पोलिटिसाइज हो जाते हैं, चाहे कोई ग्रुप हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, और वो दुनिया में कहीं पर भी बैठा हुआ हो, दुनिया पर कहीं पर भी उसकी ओरिजिन हो, दुनिया भर के पॉलिटिशियंस, पॉलिसी मेकर्स और कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस और इदारे इस तरह किसी भी मामले में चीज़ों को पोलिटिसाइज करते हैं कि पता नहीं चलता कि सोशल मीडिया के इस जंगल में कौन सी बात सच है और कौन सी झूठ है। लेकिन जिन जिन की जिस तरह की सोच होती है उनको तो दूसरे की सोच और दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू गलत फौरी तौर पर लग रहा होता है, लेकिन जो बीच में लोग होते हैं जिनको बात समझ नहीं आ रही होती वो कंफ्यूज हो जाते हैं। ये कंफ्यूजन भी है और क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू भी है हर जगह पर, और लोग इसको अपने अपने नुक्ता नज़र से फिर सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं। आप सोशल मीडिया पर जाइए, आप एक ही तरह की चार पांच ट्वीट्स या चार पांच पोस्टिंग Facebook पे या इंस्टाग्राम पे देखेंगे तो फिर उसका जो अपना एक कंप्यूटराइज सिस्टम है वो ऑटोमेटिकली उसी तरह की चीज़ें फिर दिखाता चला जाता है। और जो दूसरी सोच रखने वाले लोग होते हैं वो अपनी मर्ज़ी की चीज़ें सोशल मीडिया से ढूंढ रहे होते हैं। ऐसा नहीं कि सोशल मीडिया नितारा कर रहा है, बल्कि सोशल मीडिया एक हवाले से लोगों को और कंफ्यूज कर रहा है, मगर इंफॉर्मेशन का एक जंगल है, एंग्जाइटी है हर तरफ। इसी सिचुएशन में अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड की हलाकत एक पुलिस अफसर की बहुत ही गलत और रेसिस्ट पॉलिसी या उसकी सोच की वजह से हुई। उसके बाद जो तूफ़ान दुनिया में उमड़ा है कोविड नाइन्टीन के इस ज़माने में, अब किसी को होश नहीं, सब प्रोटेस्ट के लिए बाहर निकल रहे हैं। प्रोटेस्ट तो चलिए एक अपनी जगह पर, प्रोटेस्ट के साथ साथ वायलेंस हो रहा है, लूटिंग हो रही है और ये सब कुछ हो रहा है। लगता है कोविड नाइन्टीन की वजह से जो दुनिया में बंदिशें पड़ी हुई थी, ख़ासतौर पर हमारे अमेरिका, कनाडा, वेस्टर्न वर्ल्ड में, वो लोगों को एक तरह से जायज़ एक्सक्यूज़ भी मिल गया और जो इसको मिसयूज़ कर रहे हैं उनको नाजायज़ एक्सक्यूज़ भी मिल गया, वो प्रोटेस्ट के लिए बाहर आ रहे हैं। इससे पहले हमने कोविड के ज़माने में, अभी वो ज़माना ख़त्म नहीं हुआ, अभी पता नहीं कब कोविड का ज़माना ख़त्म होना, ये एक अलग बहस है, मगर जब कोविड का वक्त हम मई के ज़माने में देखते हैं, मई के महीने में अगर अमेरिका में या कनाडा में कोई प्रोटेस्ट होते थे कोविड के ख़िलाफ़ और वो रिस्ट्रिक्शंस हटाने के लिए वो प्रोटेस्ट होते थे, तो फिर हमारे प्रीमियर डग फोर्ड भी फौरी मैदान में आ जाते थे और उसको रिडिक्यूलस प्रोटेस्ट कहते थे। और अमेरिका के जो पॉलिटिशियंस हैं, ज़्यादातर अपोजिशन से ताल्लुक़ रखने वाले, वो भी मैदान में आ जाते थे डेमोक्रेट्स के, और वो भी कहते थे ये बहुत रिडिक्यूलस एक्टिविटी है। अब वही जो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे डग फोर्ड हों, जब चाहे ये अमेरिकन डेमोक्रेट्स हों, खैर कनाडा में तो अब कंजर्वेटिव भी लिबरल ही के पॉलिटिशियंस बन चुके हैं, उसी की साइड के बन चुके हैं, ये एक अपनी जगह इंटरेस्टिंग बहस है। लेकिन जब ये लूटिंग और ये सब कुछ हो रहा है तो फिर वो डेमोक्रेट्स या कनाडा में लिबरल या सोशल डेमोक्रेट या इवन कंजर्वेटिव भी, वो फिर नहीं बोलते। एक आध कंजर्वेटिव डेरिक सलोन के अलावा जिसमें हिम्मत है, बाकी कोई भी नहीं बोल रहा, जैसे सबको सांप सूंघ गया है। यानी जो शराइत दूसरे प्रोटेस्टर्स पर थी, जो कोविड नाइन्टीन की पाबंदियों को नरम देखना चाहते थे, अब वही शराइत इन पर नहीं लग सकती। ये एक ऐसा एक जंगल का कानून दुनिया में बन चुका है कि जो कानून एक तरफ का है वो कानून एक ही तरफ का रहेगा, वो कानून दूसरी तरफ लागू नहीं हो सकता। बहरहाल इसी ब्लैक लाइव्स मैटर, जिसकी मैं भी रिस्पेक्ट करता हूँ, ये वाकई ही एक फैक्ट है, इसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। लेकिन जब सारा अली ख़ान अपने इंस्टाग्राम पे लिखती हैं कि ऑल लाइव्स मैटर, आप स्क्रीन पे देखेंगे सारा अली ख़ान का कि वो कहती हैं कि ऑल लाइव्स मैटर, इसमें वो कहती हैं कि एक तरह से उन्होंने काटा हुआ है ब्लैक लाइफ को, तो ऑफ कोर्स ये एक बहुत बड़ा तूफान उठना था। इससे पहले भी अमेरिका में या कनाडा में या यूरोप में जो इंसिडेंसेस ब्लैक कम्युनिटीज़ के ख़िलाफ़ जो सिस्टमिक रेसिज्म उसके हवाले से होते हैं, तो अगर कोई ये कहता है कि ऑल लाइव्स मैटर, तो फिर सारे ह्यूमन राइट्स के ग्रुप, सारे सिविल लिबर्टीज़ के ग्रुप और सारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो एकदम से पीछे पड़ जाते हैं। वो कहते हैं कि नो नो, ये आ, आप निगेट कर रहे हैं ब्लैक लाइव्स की आ, जो मैटर करने की इंपॉर्टेंस है। आप ये ऑल लाइव्स मैटर जब कहते हैं तो आपको कोई ये बात कहने का हक नहीं है। ये अलग बात है कि भारत में एक और चल रहा है हैशटैग कि मुस्लिम लाइव्स मैटर, ये हैशटैग अमेरिका में भी चल रहा है।
वहाँ पे कोई नहीं बोलेगा कि ये क्यों चल रहा है। वो कहते हैं हाँ ठीक है, it's okay, Black Lives Matter, Muslim lives matter too, वो फिर इस्लामोफोबिया हो जाएगा। अगर ब्लैक लाइव मैटर्स के साथ कोई ऑल लाइव मैटर कर देता है बात, तो वो फिर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो जाएगी। ब्लैक लाइव्स मैटर ये एक इंपॉर्टेंट स्लोगन है और इसकी अहमियत मुझे समझ आती है, दुनिया को भी समझ आती है। लेकिन इसके साथ साथ अगर कोई रिलेट करता है, जैसे मुस्लिम लाइव्स मैटर वाले रिलेट करते हैं, तो वो किसी को कोई मसला नहीं होता, वो ये सब कहते हैं हाँ ये भी विक्टिम्स हैं, ये भी विक्टिम्स हैं। मगर हिंदू पंडित जो कश्मीर से निकाले गए उनके बारे में अगर आप हैशटैग इन्हीं दिनों चला के दिखाएं, वो रेसिस्ट हो जाएंगे और वो राइट विंगर्स हो जाएंगे, या हिंदू फोबिया जो बढ़ रहा है उसकी अगर बात करेंगे तो वो रेसिस्ट हो जाएंगे और वो राइट विंगर्स हो जाएंगे। ये एक ऐसी इरेशनैलिटी चल रही है जो समझ से बाहर है। मैं दाद देता हूँ सदर ट्रंप को, वो इस तरह की इरेशनैलिटी को जो मीडिया में भी है, पॉलिटिशियंस में भी है, वो उसको एड्रेस करते हैं ऑन एंड ऑफ। और फिर सदर ट्रंप पर जो मुसीबतों के तूफ़ान एक तरह से उमड़ आते हैं, जो उन पर तनकीद होती है, वो अपनी जगह पे, खैर ये एक अपनी जगह पे बहस है। सारा अली ख़ान ने जब ये बात की तो बहुत सारी नाराज़गी आपको उनके इंस्टाग्राम पर और ट्विटर पर और हर जगह पे नज़र आएगी। लेकिन उमर अब्दुल्ला साहब जब ये अपनी ट्वीट में बात करते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देखेंगे उमर अब्दुल्ला की ये ट्वीट, उसमें वो कहते हैं कि so much respect for all the celebrities tweeting Black Lives Matter, it takes courage to bring your cowardice to the fore when you tweet for American lives but cannot tweet for Indian lives. तो इस ट्वीट में उमर अब्दुल्ला वही बात ढके छुपे लफ्ज़ों में, बल्कि ढके छुपे तो क्या वाज़े तौर पर करते हैं, सिर्फ नाम नहीं लेते, वो ये कह, कहना चाहते हैं। उन्होंने एक और ट्वीट दी थी, आप उनके ट्विटर अकाउंट की टाइमलाइन पे जाके देख सकते हैं। उन्होंने कहा कि अगर ब्लैक लाइव्स मैटर की किसी ने हकीकत समझनी है तो मुझसे पूछे कि कश्मीर में किस तरह की लाइफ होती है, वो भी मैटर करती है। वो वो तो उन्होंने ट्वीट दी। इस ट्वीट में जो आपने अभी देखी और मैंने पढ़कर सुनाई, इसमें भी वो यही कह रहे हैं कि ये बड़ी अच्छी बात है ब्लैक लाइव्स मैटर, लेकिन इसके साथ साथ जो इंडियन सेलिब्रिटीज़ हैं, वो इंडियंस जो यहाँ पे रह रहे हैं उनके जो मसाइल हैं, यानी अब यहाँ पे जो इंडियंस हैं उनकी मुराद सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा कश्मीरी मुस्लिम्स की होगी, या ज़्यादा से ज़्यादा वो अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ा के मुस्लिम्स लिविंग इन इंडिया वालों की होगी। अब यहाँ पे पंडितों की बात नहीं आप कर सकते, अगर आप करेंगे तो वो फिर रेसिस्ट बात होगी। आ, अगर कोई भी पंडित इस बात की हिम्मत करेगा तो पूरी दुनिया, सिर्फ भारत का ही लेफ्ट का मीडिया नहीं, शायद अमेरिका का भी, कनाडा का भी, अब यहाँ पर तो लेफ्ट का ही मीडिया रह गया है, वो सारे का सारा आ जाएगा। और ये जो लेफ्ट का मीडिया है ये असल में मेरे नज़दीक ज़्यादातर इरेशनल मीडिया है इरेशनैलिटी फैला रहा है। बहरहाल अब यही है, अब मार्केट में यही अवेलेबल है, यही अब फैशन है, यही फैशन चलेगा और यही मार्केट चलेगी। बहरहाल एक और बमशेल न्यूज़ जो आज एक वीडियो क्लिप से Cynthia Ritchie का वो वीडियो क्लिप जो उन्होंने बनाकर और बहुत ही बना संवार कर अपने Twitter के ज़रिए जारी किया और मैं इस पर तबसरा तो बाद में करूंगा, पहले आप ये वीडियो क्लिप देखिए।
I was raped by the former Interior Minister Rehman Malik. That's right. I'll say it again. I was raped by the then Interior Minister Rehman Malik. I was physically manhandled by the federal health minister Makhdoom Shahabuddin and the Prime Minister Yusuf Gilani while he was staying at the president's house. I will be happy to go into more detail with the appropriate, neutral, investigative journalists. I have already.
Miss Cynthia Ritchie अब पाकिस्तान में काफ़ी जानी जाती हैं, अमेरिकन शहरियत रखती हैं, लेकिन ज़्यादातर अब पाकिस्तान में ही रहती हैं और वहाँ पर एक व्लॉगर, एक ब्लॉगर की हैसियत से जानी जाती हैं। अब वो अपने Twitter अकाउंट पे राइटर और सारी इस तरह की फैन जो फैंसी बातें हैं या जो टाइटल हैं वो लिखती हैं। बहुत दिनों से उनकी लड़ाई Twitter पे चल रही थी पीपल्स पार्टी वालों से, बल्कि कई हफ्तों से वो उनके ख़िलाफ़ ट्वीट्स दे रही थी और उनके ख़िलाफ़ मुसलसल बातें कर रही थी। फिर जब ये एक बॉम्ब शेल वीडियो क्लिप उन्होंने डाला और उसमें उन्होंने, आपने गौर किया होगा, उन्होंने पहले कहा कि मुझे रेप किया था सेनेटर रहमान मलिक ने, जो उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर थे, यानी 2011 में। और उसमें उन्होंने दो नाम भी लिए, मखदूम शहाबुद्दीन का और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का। यूसुफ रज़ा गिलानी उस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, और मखदूम शहाबुद्दीन मिनिस्टर थे, और ये बड़े वेल नोन नाम है। उन्होंने कहा कि ये भी उसमें एक तरह से फैसिलिटेट कर रहे थे रहमान मलिक को, जो उन्होंने उनको रेप किया 2011 में, आज से करीब 9-10 साल पहले की वो बात अब बताती हैं। और लेकिन अगर हम उस कॉन्टेक्स्ट में देखें जिस कॉन्टेक्स्ट में इनकी लड़ाई हो रही थी Twitter पे, पीपल्स पार्टी वालों को ये बहुत ही बुरा भला कह रही थी, उनके आ, कुछ लीडर्स की ये पिक्चर्स आ, कुछ कॉल गर्ल्स के साथ लगा रही थी और कह रही थी कि ये बहुत ही गंदे लोग हैं और ये गलत लोग हैं वगैरह वगैरह।
मिस Cynthia Ritchie मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में अब रहने के बावजूद उर्दू लिखना और पढ़ना जान गई हैं। उर्दू शायद बोल सकती हूँ थोड़ी बहुत, मुझे उसका अंदाज़ा नहीं। आ, लेकिन वो जिस तरह उर्दू ट्वीट्स, ख़ास तौर पर वो जो पीटीआई के जियाले हैं और पाकिस्तान आर्मी के जो बहुत बड़े सपोर्टर हैं, उनके उर्दू ट्वीट्स भी वो रीट्वीट्स कर रही होती हैं। तो ऑफ कोर्स वो इस तरह की उर्दू होती है कि वो बाज़ औक़ात उर्दू जानने वाले भी पढ़ ना सकें, उसमें काफ़ी नस्तालीक उर्दू भी होती है और कुछ में बड़ी बाजारी किस्म की उर्दू होती है। लेकिन जब वो रीट्वीट कर रही होती हैं तो उसका मतलब है कि वो पढ़ रही हैं उनको। हो सकता हो अब उन्होंने वो इतनी बड़ी सेलिब्रिटीज़ वहाँ पर हों कि उन्होंने सेक्रेटरी वैक्टरी भी रख ली हो, लेकिन इसकी वजाहत हो जाए तो बेहतर है, चूँकि बहरहाल वो जो Twitter अकाउंट है वो तो उनका है और बड़ी रेगुलरली वो उन उर्दू ट्वीट्स को रीट्वीट भी कर रही होती हैं। और बहरहाल उनका ये जो वीडियो आया है, ये एलिगेशन जो आए हैं, ये तो अब पाकिस्तान की सरकार जाने किस तरह इसको देखते हैं, लेकिन मुझे इस पर थोड़ी सी हैरत यूँ भी हुई चूँकि बहुत सारे ऐसे मेरे भी मिलने वाले हैं जो तब की पीपल्स पार्टी की हुकूमत में बाकायदा हुकूमत का बहुत मरकज़ी हिस्सा हुआ करते थे। वो ये कहते हैं, और बड़े वो डिसेंट लोग हैं, मैं उनका नाम यहाँ नहीं लेना चाहता, वो ये कहते हैं कि और ख़वातीन हैं और वो कहती हैं कि हमने तो कभी आ, उस वक्त Cynthia Ritchie को कभी वज़ीर आज़म हाउस में आते जाते नहीं देखा था, ना इनका कभी तज़किरा हुआ था उस ज़माने में, तो ये वहाँ पर इन भी नहीं थी। तो उनको बहुत हैरत है कि ये ये आफ्टर ऑल क्या एजेंडा है। अच्छा, मुझे एक और हैरत है कि रहमान मलिक साहब, चाहे वो पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, लेकिन वो एस्टेब्लिशमेंट के बड़े करीबी साथी हैं। वो अगर किसी भी पार्टी में जाएंगे वो एस्टेब्लिशमेंट के ही रहेंगे। और इंटीरियर मिनिस्टर जो रहा हो पाकिस्तान में, उसका मतलब ये होता है कि वो तो एस्टेब्लिशमेंट का ही आदमी है। इंटीरियर मिनिस्ट्री के तहत ही पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट आती है पूरी की पूरी। ये अलग बात है कि एस्टेब्लिशमेंट का एक इदारे के तहत इंटीरियर मिनिस्ट्री आती हो, ये एक अलग बात है। और आज ऐसा है वो उस एस्टेब्लिशमेंट के हुक्म पर रहमान मलिक साहब चलते हो, ये ये भी कोई इशू नहीं है। रहमान मलिक साहब तो हमें भी पिछले दिनों, पिछले महीनों हमने TAG TV पर उनके दो एक शो किए थे, तो उन्होंने तो भारत की जिस तरह मुखालफत की थी और पाकिस्तान की अफवाज की और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की जिस तरह हमायत की थी, तो मतलब मुझे कोई अचंभा नहीं था कि वो एस्टेब्लिशमेंट के कितने करीबी साथी हैं। तो सिर्फ मैं ये आ, सोच रहा हूँ और इस हैरत में मुब्तला हूँ कि आफ्टर ऑल क्या रहमान मलिक साहब के एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ख़राब हो गए हैं या एजेंडा क्या है? इस वीडियो का आना क्या है बताता है। और ये जो कई हफ्तों से miss Cynthia Ritchie Peoples Party के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर आ, एक तरह से वो तो प्रोपेगेंडा कहते हैं, प्रोपेगेंडा कर रही हैं उनके वर्ड्स में, तो इसकी हकीकत क्या है?
बहरहाल ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो है, बॉम्बशेल वीडियो है। बहरहाल उन्होंने दो और वीडियो भी दिए, दो और ट्वीट्स भी दिए, माफ़ी चाहता हूँ। और उन ट्वीट्स में उन्होंने बात की, एक में उन्होंने बात की कि भाई मैंने ये बॉम्बशेल जो वीडियो है वो तो अब जारी कर दिया है, इंकशाफ कर दिया है, पता नहीं दुनिया में क्या अब भूचाल आएगा, वो अलग है। अब वो एक और ट्वीट में कहती है कि लीव मी अलोन, वो भी ट्वीट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उन्होंने कहा कि there is much more but now I need a few days to rest and be alone with my fiancé. I am tired. I ask the PPP leadership Bilawal Bhutto Zardari to tell his people to leave my family alone. I will be ready to meet any and all investigators as is required by law as early as next week. तो उन्होंने कह दिया कि मुझे वीकेंड पे ज़रा आराम करने दें, अगले हफ्ते अगर कोई इन्वेस्टिगेटर्स आते हैं लॉ के तहत मुझसे मिलना चाहते हैं फिर मैं बात करूँगी। अब उन्होंने एक और ट्वीट भी दिया, वो ट्वीट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब उनसे पूछा गया कि भाई आप ने ये तब क्यों नहीं बताया था, अब क्यों बता रही हैं, तो उन्होंने कहा कि yes I did tell someone at the US embassy in 2011, but due to fluid situation and complex relations between US and Pakistan, response was less than adequate. I have been engaged to a wonderful man who I met in Pakistan. He encouraged me to speak out so we can move on as a couple. फिर उन्होंने नीचे अपनी ही ट्वीट को जब रीट्वीट किया तो उसमें वो जो क्या था वो लिखा हुआ था, उन्होंने उसकी तफसीलात भी बताई है कि ये वाक़या कब हुआ था। उन्होंने कहा कि ये occurred at 1 AM house in in main enclave 2011 around the Obama Osama bin Laden, मैं माफ़ी चाहता हूँ ओ बी एल, अब इतना पुराना वाक़या मुझे ओबामा पढ़ने में लग रहा है। Around the Osama bin Laden incident I thought it a meeting about my visa, but I was given flowers, a drugged drink. I kept quiet. Who in PPP government would help me against PPP government, whatever. Recently they attacked family. I have had it ready to face any accuser. तो ये कहानी कुछ समझ आती है कि वो कहती हैं कि वो मैंने उस वक्त यूएस एम्बेसी को भी बताया था, क्योंकि यूएस सिटीज़न है तो यूएस एम्बेसी को उनको बताना चाहिए था, लेकिन वो कहती है यूएस एम्बेसी ने भी कोई परवाह नहीं की, क्योंकि वो इतने फ्लूइड और इतने कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप पाकिस्तान और अमेरिका के उस ज़माने में थे कि वो उन्होंने भी मेरी परवाह नहीं की। तो इसका मतलब है कि ये ट्वीट एक और इनविटेशन भी दे रही है यूएस हुकाम को भी, यूएस अथॉरिटीज़ को भी। अब इसमें सोचना तो होगा कि आफ्टर ऑल उन्होंने क्यों तवज्जो नहीं दी थी। उनकी शहरी हैं, उनकी सिटीज़न हैं, पाकिस्तान में रह रही हैं, क्या कर रही हैं, उनका क्या रोल है, ये एक अलग बहस है। इस बहस को फिर किसी वक्त के लिए उठा रखते हैं, लेकिन यूएस अथॉरिटीज़ को भी अब जंप इन करना चाहिए। पाकिस्तानी हुकाम तो जंप इन करेंगे ही करेंगे, लेकिन ये बात तय है कि रहमान मलिक साहब जैसे भी हैं, जो भी हैं, वो भी बहुत लंबे हाथ रखते हैं। ये मुझे लगता है कि ये सारा इंसिडेंट जो है ये मुक मुकाव में शायद ख़त्म हो जाएगा, या इसके पीछे क्या कोई है। तेरे लहजे में जो अब रद्दो बदल लगता है, इसके पीछे कोई सरगर्म अमल लगता है। इस सारी सूरत हाल के साथ साथ पाकिस्तान में जो बलोच ख़ास तौर पर कम्युनिटी है और जो बलोच पाकिस्तान में बलोच डिसअपीयरेंस के हवाले से, बलोच किलिंग्स के हवाले से बोलते हैं, वो तो बेचारे बहुत ही परेशानी का शिकार रहते हैं। और एक ख़ातून मलिक नाज बलोच को पिछले दिनों वहाँ की जो फायरिंग स्क्वाड है उन्होंने मार दिया। जो ख़बरें आई वो ख़बरें पाकिस्तान के मीडिया पे नहीं आ सकती, दुनिया के मीडिया पे आई। और उसकी जो चार साल बच्ची है वो शदीद ज़ख्मी हुई। इसी तरह पाकिस्तान में पिछले दिनों हिंदू गर्ल्स के ऊपर तले वाक़यात हुए, उनके साथ जो जुल्म हो रहा है, और ये सिलसिला कोई नया नहीं है, जब से पाकिस्तान बना है तब से चला आ रहा है और पता नहीं कब तक ये चलेगा। लेकिन बलोच तो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के या पाकिस्तानी कौम के अपने ही मुसलमान बहन भाई हैं। अगर इनको गैर मुसलमानों की परवाह नहीं है तो इन बेचारों का तो परवाह कर लें। वैसे तो इनको तो गैर मुसलमानों की भी परवाह करनी चाहिए, इसलिए कि इंसान तो सब बराबर होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है वहाँ पे। इस सिलसिले में मैं ए एन आई के शुक्रिया के साथ और TAG TV भी ए एन आई का ये कंटेंट अपने टेलीविज़न पर हर रोज़ चलाता है, एक मुख्तसर सी रिपोर्ट आपके साथ शेयर करता हूँ।
Protests have erupted across Balochistan to demand justice for four-year-old girl who was allegedly shot along with her mother by Pakistan Army-backed criminals known as death squads.
Protests have erupted across Balochistan to demand justice for four-year-old Bramsh, who was allegedly shot along with her mother in Turbat city by Pakistan Army-backed criminals known as death squads. The incident happened in the wee hours on May 31 when criminals barged into the house of Malik Naz in Danuk area and started firing. Naz was shot dead and her four-year-old daughter Bramsh got seriously injured.
After hearing the gunshots, nearby residents captured one of the criminals identified as Altaf Mazar, who revealed the link with death squads outsourced by the army for killing and abducting Baloch people.
So this is Balochistan's Baloch Lives Matter protest, which demands justice for Bramsh. And this is not the first in, first or the last incident, because we know the mentality of Pakistan, Pakistan's army, Pakistan's military intelligence, Pakistan, uh, IS, Pakistani's ISI.
Activists have long expressed concern over sharp rise in enforced disappearances and killings of political activists and civilians by Pakistani security agencies along with terror groups. They blame thousands in the region have been internally displaced because of armed conflicts and army operations over the years.
इस मुख्तसर सी रिपोर्ट में एक इंपॉर्टेंट बात मैंने नोट की, आपने भी शायद नोट की हो। हकीम बलोच जो अपनी राय का इजहार कर रहे थे, उन्होंने कहा बलोच लाइव्स मैटर। तो ये अब गूंज जो है कि सर्टन रेस लाइव्स मैटर अमेरिका में अब नहीं है, ये पूरी दुनिया में गूंज रही है। कोई इसको अपने पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए इस्तेमाल कर रहा है, कोई रियलिटी को दिखाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है, कोई विक्टिमहुड का कार्ड खेल रहा है, कोई इस्लामोफोबिया का कार्ड खेल रहा है। लेकिन मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ। ब्लैक लाइव्स मैटर बहुत इंपॉर्टेंट स्लोगन है, ये बात होनी चाहिए। बलोच लाइव्स मैटर होनी चाहिए, इवन मुस्लिम लाइव्स मैटर होनी चाहिए, हिंदू लाइव्स मैटर होनी चाहिए। अब मैं यहाँ पे अगर ये कह बैठा गलती से कि ऑल लाइव्स मैटर, तो फिर वो मेरे ऊपर रेसिस्ट का अटैक हो जाएगा। लेकिन चलिए मैं ऑल लाइव्स मैटर का ये स्लोगन छोड़ता हूँ। जहाँ जहाँ पे जो जो लाइफ डेंजर में है वो मैटर करती है, वो बात होनी चाहिए। इसीलिए कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने कल ही ऑटवा में एक प्रोटेस्ट में शिरकत की, अपने घुटने टेके और अपने नील्स को उन्होंने नीज को उन्होंने ज़मीन के साथ लगाया। ये एक सिंबल बना हुआ है जब से जॉर्ज फ्लॉयड को बहीमाना तौर से, ज़ालिमाना तौर से एक पुलिस अफसर ने अपनी नीज़ को बुरी तरह प्रेस करके हलाक किया था। एक मुख्तसर सी वो जो प्रोटेस्ट हुआ ऑटवा में, उसमें प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने जिस तरह शिरकत की, एक मुख्तसर सी झलक देखिए।
It's being weaponized against us. Don't believe us. Ask the Canadian women.
As Trevor Noah noted, blatantly knew how to use the power of her whiteness to threaten the life of a man with blackness. This woman who name, whose name I refuse to pronounce is a product of Canada. Canada, home of diversity and multiculturalism. But see, diversity without inclusion is like policy without implementation.
आपने देखा कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो भी अपने घुटनों पर एक बड़ा सा बैनर लेकर बैठे हुए थे, ब्लैक लाइव्स मैटर। अमेरिका में गुज़श्ता दस रोज़ से बहुत प्रोटेस्ट हो रहे हैं और प्रोटेस्ट का हक बिल्कुल जायज़ है, होने चाहिए, मगर बदकिस्मती से उन प्रोटेस्ट की आड़ में जो वहाँ पर आतिशज़दगी हुई, जो लूट मार हुई, जो मारा मारी हुई, और अब तक कंफर्म नहीं है कि, कि कितने लोग उन प्रोटेस्ट के साथ जो वायलेंस हो रहा था उन उस वायलेंस की वजह से मारे जा चुके हैं और कितने ज़ख्मी हैं। आ, उनकी भी वीडियोस वायरल हो चुकी हैं। आ, मैंने भी अपने गुज़श्ता कुछ शोज़ में दिखाई। आज मैं बात करूंगा एक नया एंगल जो कल से आ, इस इन प्रोटेस्ट के हवाले से चल रहा है। हिलरी क्लिंटन के एक करीबी साथी ने कहा कि डिफंड द पुलिस। आप देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पर उनका ट्वीट जो था defund the police David Frum की तरफ से, और ये फिर ये हैशटैग बन गया और फिर ये सोशल मीडिया की जीनत बन गया। बहुत इस पे बात हुई। इस पे अमेरिका की बहुत सारी रियासतों की पुलिस जो है वो अपसेट भी हुई। न्यूयॉर्क के पुलिस कमिश्नर ने भी दुख से कहा कि ये ये रवैया ठीक नहीं है, पुलिस से गलतियां भी होती हैं, हम उसकी माफ़ी भी मांगते हैं, लेकिन आप क्या चाहते हैं? डिफंड द पुलिस, आप पुलिस को कम करना चाहते हैं अमेरिका जैसे कॉम्प्लेक्स माशरों में, तो फिर आप किस तरह सिक्योरिटी चाहेंगे? तो इसके जवाब में अब लोग यही कह रहे हैं, प्रोटेस्टर्स के कुछ गिरोह भी कह रहे हैं कि हम प्राइवेट सिक्योरिटी ले आएंगे। वो ये भी कहते हैं कि हमें कम पुलिस होगी तो मसाइल कम होंगे। बहरहाल ये एक ऐसी बहस है जो मैं समझता हूँ प्लेटो से अगर आप जमहूरियत का जो सफ़र है दो हज़ार इक्कीस सौ साल पहले से शुरू करें तो आज तक अगर आप लाएं तो वो बहस फिर स्क्वायर वन पे आ गई है कि हम मॉबस्टर से चला लेंगे या अपने तौर पर हम इतने सिविलाइज हो जाएंगे, इंसान चल जाएगा मुआशरा।
बहरहाल ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, प्रोटेस्ट तो खैर अच्छी बात है, ये एक अलग बहस है, मैंने पीछे भी जिक्र किया था कि कोविड नाइन्टीन के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ उठाने के बारे में जो प्रोटेस्ट हुए थे तो तमाम पॉलिटिशियंस ने उनको कंडेम किया था, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में तो कनाडा में लॉ के तहत पाँच से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते। लेकिन इसके हवाले से बहरहाल कोई बात नहीं कर, वो कहते हैं ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत नेसेसरी है। ठीक है, अ, हम दुआ करते हैं कि कोविड ना फैले इस सारे अमल में, लेकिन एक मेरी ख्वाहिश ज़रूर है कि कानून को एक रखें। अगर इन प्रोटेस्ट के लिए ये जायज़ है कानून, तो उन प्रोटेस्ट के लिए जो फिर डग फोर्ड या प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो या रिपब्लिकन्स के जो वहाँ पे गवर्नर्स हैं और जो उनके लोग हैं, वो फिर ना बोला करें कि ये रिडिक्यूलस प्रोटेस्ट हैं, दस बारह पंद्रह लोग बाहर आ गए और कोविड नाइन्टीन के ख़िलाफ़ जो पाबंदियाँ उनको नरम करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, वो फिर ये बात ना करें। ये हिपोक्रेसी खुदा के लिए ना लेकर आएँ। कानून एक रखें तमाम प्रोटेस्ट के लिए, सबके लिए। प्रोटेस्ट की हम रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन जिस तरह की सूरत हाल है फिर उसके मुताबिक चलें। ये एक अपनी जगह पे बहस है, इस पे मैंने पीछे भी कई शोज़ में बात की, मज़ीद इस पे बात करूँगा आइंदा आने वाले शोज़ में। आज सिर्फ इतना मैं कहूँगा कि डिफंड पुलिस की बात कर रहे हैं, इससे क्या हो रहा है? पुलिस के एक कांस्टेबल के हलाक होने की इतला भी आई अमेरिका में, अभी तक कंफर्म सूरत हाल नहीं है। तो ये भी एक सूरत हाल है कि वो जो अनार्किस्ट बाहर निकले हुए हैं, जो आ, बहुत ज़्यादा फैलाने वाले अनारकियत वाले लोग हैं, वो फिर इस तरह के प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। गरीबों की दुकानें लूटी जा रही हैं और दुकानों पे आग लगाई जा रही है, पुलिस की गाड़ियों पे आग लगाई जा रही है। तो उसके रद्द अमल के तौर पर फिर पुलिस भी रिएक्शनरी होती है और फिर कहीं किसी तरफ से भी अच्छी बात नहीं हो पाती। एक ऐसा ही मुख्तसर वीडियो क्लिप मैं बफलो से, जो हमारे पास ही शहर है, वहाँ से मैं आपको दिखाना चाहूँगा। और ये भी इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है कि एक बेचारा सफ़ेद फाम प्रोटेस्टर, सत्तर साल शख्स वो है और उसको फिर गुस्से से पुलिस गिराती है। वीडियो क्लिप देखिए।
Back up, back up. Get off the steps. Let's go. Get back. Get back.
Better get an ambulance for him.
ये असल में अब ऐसी लाकानूनियत की फ़ज़ा बनती चली जा रही है। अब वो बेचारे जो बुज़ुर्ग इंसान पचहत्तर साल जिनकी उम्र बताई जाती है, जो गिर गए, उन्होंने पुलिस के साथ आर्गूमेंट करने की कोशिश की, एक पुलिस अफसर ने गुस्से से उनको पंच किया, वो गिर गए। बताया जाता है उनकी हालत अब स्टेबल है। आप सोचिए अगर ये सफ़ेद फाम वाइट अमेरिकन ना होता, कोई कलर्ड अमेरिकन होता, तो कितना तूफान आना था। ये भी एक रियलिटी है। अमेरिका में पिछले साल जो पुलिस ने शूटिंग करके लोग मारे, पूरी दुनिया में ये बदकिस्मती से वाक़यात होते हैं, उन उनमें ज़्यादा वाइट लोग मरे थे। मैं कलर्ड आदमी हूँ, मैं ये आपके साथ खुल के बात कर रहा हूँ कि हमें देखना है कि ज़िंदगियाँ सबकी अजीज़ हैं, सबकी प्यारी हैं, तो उनकी बात नहीं होती। लेकिन अगर कोई कलर्ड शख्स मारा जाता है बहुत बात होती है, होनी चाहिए। मैं समझता हूँ इस बात को, वो क्यों होनी चाहिए, इसलिए कि रेसिज्म को आप इसी तरह ही कंट्रोल कर सकते हैं कि माइनॉरिटी पे अगर अटैक होगा तो उसको ज़्यादा बनाए। I do understand, ये होनी चाहिए बात। लेकिन अगर माइनॉरिटी पर अटैक होने की बात आप हंड्रेड परसेंट करते हैं, मैं कहता हूँ टू हंड्रेड परसेंट करें, तो जो दूसरा भी मर रहा है उसकी तो फिफ्टी परसेंट बात कर लेना। लेकिन जिन मुल्कों में अब जो जैसे कश्मीर की बात मैंने की थी, वहाँ पे तो हिंदू जो थे वो माइनॉरिटी में थे, उन बेचारों की तो 200 परसेंट क्या 100 भी परसेंट बात नहीं हुई। तो ये जो नाइंसाफ़ी है रवैयों में, ये फिर एक्शन से रिएक्शन बिल्ड करती है और फिर रिएक्शन से फर्दर रिएक्शन बिल्ड करती है। आज के मेरे थॉट्स बिला तकल्लुफ़ में देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।